हम लोगों ने सबसे पहले ADDRESS Function के कॉन्सेप्ट को समझा। जब हमें कॉन्सेप्ट समझ में आ गया तो उसको हमने किसी दूसरे फंक्शन के साथ एसोसिएट करके देखा जिसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया indirect फंक्शन। लेकिन आपको लगता नहीं कि हमारे घर का जो सबसे इंपॉर्टेंट मेंबर है वो बुरा मान जाएगा? वो मेंबर है VLOOKUP। क्या आपको लगता है नहीं कि VLOOKUP भाई साहब थोड़ा सा बुरा नहीं, ज्यादा बुरा मान जाएंगे अगर इसको indirect तो है ही, address के साथ भी कंबाइन करके यूज नहीं किया तो ये ज्यादा बुरा ना मान जाए। इससे पहले मैं आप लोगों के सामने रखता हूं VLOOKUP, indirect और address का कॉम्बिनेशन एक साथ। ये रहा छोटा सा डेटा, एम्प्लॉय आईडी रखा हुआ है और कुछ लोगों के नाम रखे हुए हैं। मान के चलते हैं ये एम्प्लॉय आईडी के किसी पर्टिकुलर आईडी के बेस पे मुझे इसमें से कोई नाम एक्सट्रैक्ट करके लेकर आना है। VLOOKUP सिंपल चला देंगे, बहुत आसान। लेकिन हम चूंकि indirect फंक्शन को सीख रहे हैं और indirect फंक्शन के यूजेज को देख रहे हैं, उसके बेनिफिट्स और एडवांटेज उठाने की कोशिश कर रहे हैं, ADDRESS Function का किस सिचुएशन में मैं कैसे यूज करके उसका बेनिफिट उठा सकता हूं, उसी संदर्भ में एग्जांपल आप लोगों के सामने रखता हूं। अब मैं चाहता हूं कि ये जो एम्प्लॉय आईडी है, मैं यहाँ पे कोई भी एम्प्लॉय आईडी लिखूं, उसका नाम आपको एक्सट्रैक्ट करके लेकर आना है इस डेटा सेट में से। अगर आपको ये बेसिक अप्रोच से फॉलो करने की बात की जाए तो ये VLOOKUP के साथ बहुत आसान है, लेकिन मैं यहाँ पे पास करना जा रहा हूं VLOOKUP, और VLOOKUP के अंदर में मैं address और indirect दोनों की अगर जरूरत पड़ेगी तो मैं यूज करके दिखाना चाहूंगा। तो सबसे पहले पास किया आपने VLOOKUP। VLOOKUP को लुकअप वैल्यू चाहिए होता है, ये रहा आपने पास किया लुकअप वैल्यू, कॉमा। अब आपसे मांगा जा रहा है टेबल एरे। तो आपने देखा होगा कि VLOOKUP जब भी हमने लगाया है तो VLOOKUP अकेला ज्यादा पावरफुल नहीं है, उसको जब किसी दूसरे फंक्शन के साथ एसोसिएट किया जाता है, टेबल एरे की बात करो तो टेबल एरे में VLOOKUP के साथ सीधा टेबल एरे के केस में रेंज ले लें, वो ज्यादा इंपैक्टफुल है, या वहां पे मैंने चूज यूज करके दिखाया होगा, मैंने indirect यूज करके दिखाया होगा, one of the most powerful. और अब मैं उसी की जगह पे उस रेंज को पिक करने के लिए मैं इंट्रोड्यूस कर रहा हूं ADDRESS Function VLOOKUP के साथ। अब हमें यहाँ पे टेबल एरे चाहिए। टेबल एरे में मेरे पास ये डेटा सेट है। अगर मैं यहाँ ADDRESS Function पास करता हूं तो ADDRESS Function के साथ समस्या क्या है? ADDRESS Function के साथ समस्या ये है कि वो रेफरेंस को उठा के लेकर आता है ना, जिस सेल में वो वैल्यू है उसके रेफरेंस को उठा के लेकर आएगा। हमें रेफरेंस चाहिए या हमें वैल्यू चाहिए? आपको पता है हमें वैल्यू चाहिए। तो वैल्यू लाने के लिए उस address के बाहर किसको पास करना होगा आपको? आपको पता है, मैंने सिखाया है लास्ट वीडियो में। अब आप पास कर दीजिए यहां पे पहले indirect पास कर दिया। इस indirect के थ्रू अब आपके पास क्या आ जाएगा? वैल्यू। लेकिन indirect की अपनी समस्या है, उसकी अपनी समस्या यह है कि अब उसको क्या चाहिए? उसको रेफरेंस चाहिए, और रेफरेंस पास करने के लिए मेरे पास है तो रेफरेंस का फंक्शन address, यहां पे पास कर दीजिए address. बिल्कुल समझ समझ के कोई भी फंक्शन एसोसिएट किया कीजिए, ये नहीं कि ये VLOOKUP के साथ indirect और address का क्वेश्चन कर रहा हूं, नहीं, indirect क्यों लगाया उसके पीछे वजह है, address की जरूरत क्यों पड़े उसके पीछे अपनी एक अलग वजह है।
address रेफरेंस लेकर आएगा, indirect उसकी वैल्यू उठा लेगा उस रेफरेंस से, इसलिए आपने indirect बाहर आउटर जोन में चलाया और इनर जोन में आपने ADDRESS Function पास किया। ध्यान से समझ आ रहा है। और रही बात VLOOKUP की, तो VLOOKUP ही तो बेस फंक्शन है, उसी के बेस पे तो उस पर्टिकुलर कॉलम इंडेक्स नंबर से वैल्यू उठा के लेकर आएंगे। अब ADDRESS Function जो है उसके अपने एलिमेंट्स हैं, तो उसके जो पैरामीटर हैं वो आप पास कर दीजिए। क्या पास करेंगे, रो नंबर जीरो और वन, ये रहा वन, ठीक, कॉलम नंबर कॉमा वन, पहला रो वो रहा सामने डेटा, पहला कॉलम वो रहा सामने डेटा, पहले रो पहले कॉलम में डेटा है ना, कॉमा एब्सोल्यूट रखना है, रिलेटिव रखना है, कुछ भी रख दीजिए एब्सोल्यूट, ठीक, कॉमा आर वन स्टाइल या ए वन स्टाइल आपको पूछने की जरूरत नहीं है, ए वन स्टाइल, ठीक। एक और कॉमा, कौन से सीट से डेटा उठाना है आपको ये आपको बताना होगा, ये वर्कशीट का नाम है ना, तो सीट टेक्स्ट में यहां पे डबल कोट्स में हमें पास करना होगा। नीचे देखिए क्या है वर्कशीट का नाम, सीट वन, यहां पे पास कर दीजिए सीट वन, ठीक है, ब्रैकेट बंद हो गया। तो ये सीट वन से आप डेटा उठाने जा रहे हैं, ठीक है, और इसका ब्रैकेट बंद। अभी ये indirect को क्या मिला वो पहले दिखा देता हूं। indirect को अभी मिला है ADDRESS Function आपने पास किया ना, यहां देखिए indirect को क्या मिला है, एफ नाइन प्रेस कीजिए। indirect को क्या मिला, सीट वन का ए वन, सीट वन का ए वन, यहां है रेफरेंस, ठीक है। लेकिन अभी तो सीट वन के ए वन पे है, सिर्फ उतना ही डेटा है ए वन में, या आपको पूरे कंप्लीट टेबल का रेंज पास करना होगा, आपको कंप्लीट टेबल का रेंज देना होगा indirect को, तभी तो उसको समझ में आएगा कि सीट वन में जाना है, यहां से और यहां तक डेटा है, जिसमें से इस पर्टिकुलर कॉलम से VLOOKUP के जरिए वैल्यू उठा के लेके आना है। तो अभी तो आपने स्टार्टिंग पॉइंट दिया है, अब आपको देना होगा एंडिंग पॉइंट, ठीक। तो सीट वन में ए वन से और यहां पे बाहर चले जाएं और अब लगा दीजिए एम परसेंट, ठीक, कहां तक, तो डबल कोट्स के अंदर ऐसे कॉलन, और यहां से देख लीजिए कहां तक है, बी ग्यारह है ना, तो बी इलेवन तक। क्लियर हो गया। सीट वन में ए वन से बी इलेवन तक, ब्रैकेट वन। अब एक बार चेक कर लेते हैं जरा इस indirect को क्या मिला address के जरिए, तो यहां पे इसको इवेल्युएट करके देखते हैं, एफ नाइन प्रेस करते हैं और आपके सामने दिख रहा होगा कि indirect को क्या मिला। सीट वन में जाएगा, ए वन से बी इलेवन, ये रहा रेंज, अब उसको मिल गया ना indirect को। दैट मींस अब इस indirect के अंदर कंप्लीट टेबल समा चुका है। और जब आपको टेबल एरे कंप्लीट मिल चुका है किसको, indirect को, तो अब काम बचा क्या है, आपने लुकअप वैल्यू पास कर रखा है, टेबल एरे पास कर दिया, कॉमा लगाइए और कौन से कॉलम से हमें वैल्यू चाहिए, तो यहाँ पे एक और दो, दो ही कॉलम है, हमें सेकंड कॉलम से वैल्यू चाहिए।
कॉमा जीरो एग्जैक्ट मैच के लिए, ठीक है। और प्रेस करेंगे एंटर और ये रहा उसका जो नाम है आपके सामने। कोई वैल्यू चेंज करके देख लेते हैं, 101 की जगह पे 108 पास कर देते हैं, तेजपाल सैन साहब भी आ गए। ये आउटपुट आ जाने के साथ साथ ही आपके जहन में एक सवाल भी आएगा। सवाल ये आएगा कि सर जब ये सिंपल VLOOKUP से हो सकता था तो आपने indirect और ADDRESS Function पास क्यों किया? मैं आपको उसकी वजह बताता हूं। वजह यह है कि आपके सामने VLOOKUP की एक खासियत ही है, आपके सामने प्रॉब्लम एक आएगा, एक प्रॉब्लम, लेकिन आपके सामने आपके जहन में अगर आपने सारे कॉन्सेप्ट सीख रखे होंगे तो आपके जहन में 10 सॉल्यूशन एक साथ आएगा कि मैं इसको किसी भी तरीके से, चाहे वो address यूज करके चाहे ऑफसेट यूज करके, मैं कैसे भी आउटपुट ला सकता हूं। सिर्फ आपको सिखाना मेरा मकसद है। किस टाइम address का यूज किया आपने, indirect का यूज किया, क्यों किया है, वो आपको समझ आ रहा हो, ठीक है। रटना नहीं है, कॉन्सेप्चुअली एक एक चीज करना है। इससे बेनिफिट ये होगा कि कैसे भी सिनेरियो में आपको डेटा दिया जाएगा तो आप एक्सट्रैक्ट करके लाने में माहिर हो चुके होंगे, ठीक है। इसलिए इतने सारे कॉन्सेप्ट सिखाए जा रहे हैं। अब आप लोगों के लिए एक बोनस क्वेश्चन रखता हूं, और ये जरूरी नहीं है कि हर एक बार indirect और ADDRESS Function ही यूज करना पड़े, उसे भी प्रूव करता हूं। ये देखिए, एक मेरे पास वर्कबुक है जिसके अंदर ये address नाम का वर्कशीट है, उसके अंदर कुछ रिकॉर्ड रखे हुए हैं। अब मैंने एक अलग वर्कबुक खोल लिया जहां पे मैं वहां का जो कोई भी रिकॉर्ड पास करूं तो उसका कंप्लीट डिटेल आपके सामने आ जाए इस पर्टिकुलर फॉर्मेट, मतलब मैनेज वे में थोड़ा सा आ जाए, वो हॉरिजॉन्टल था और इसको सही तरीके से लेकर आ जाए। जैसे कि उसमें से नाम था एक अमित शाह, ठीक, एंटर प्रेस कीजिए, मैनेजर हैं, मैनेजर तो अभी है नहीं अमित शाह जी, कोई बात नहीं, ठीक है। तो इस तरीके से रिकॉर्ड आपके सामने आ जाए। तो अब अगर आप इसको यूज करने की कोशिश करोगे तो आपको करना क्या है, मैं आपको सीधा सीधा बेसिक स्टेप बता देता हूं। मैं सिर्फ इतना बताने की कोशिश कर रहा हूं कि हर एक बार दिमाग में VLOOKUP के साथ इसमें चूज चलेगा, indirect चलेगा, ऑफसेट चलेगा, ये भी सोचना जरूरी नहीं है। बिल्कुल बेसिक अप्रोच से इसका आउटपुट आपके सामने है। आपको क्या करना है, सिंपल VLOOKUP चलाना है और इसका पूरा पाथ पास कर देना है, ठीक है। जैसे कि आपने पास किया VLOOKUP, लुकअप वैल्यू ये, ठीक, फ्रीज किया कॉमा, जहां पे टेबल एरे मांग रहे हैं, वो टेबल एरे तो किसी दूसरे लोकेशन पे है। अब आपके पास ऑप्शन है कि या तो वर्कबुक ओपन होगा तो आप रेंज ले सकते हैं, लेकिन यहां पे अगर वो वर्कबुक ओपन नहीं है तो ऐसे केस में कुछ नहीं करना है, वो जो पाथ है जहां पे वो रखा हुआ है फाइल उसको ले लेते हैं। डी ड्राइव के अंदर address नाम का वर्कबुक है जिसको आपको पास करना है, तो कॉमा ये वाला साइन आपको क्यों यूज किया है वो आपको पता है, ठीक। यहां पे पास कर देंगे address नाम का वर्कबुक है डॉट एक्स एल एस एक्स, इसके अंदर address नाम का ही वर्कशीट है, है ना, address नाम का वर्कबुक, उसी के अंदर address नाम का वर्कशीट था, जिसमें अब आपको बताना होगा कि रेंज कहां से कहां तक का डेटा, वो भी पास कर देते हैं। वर्कशीट को बंद कर दिया जाए, एक्सक्लेमेशन साइन लगा दिया जाए और पास कर दिया जाए रेंज। रेंज आपका है बी फोर से लेके एफ सेवन तक, ठीक है। तो बी फोर से लेके एफ सेवन तक का आपने रेंज पास कर दिया, कॉमा, अब कौन से कॉलम इंडेक्स नंबर में वैल्यू है तो उस डेटा सेट के हिसाब से सेकंड कॉमा जीरो।
ब्रैकेट बंद और प्रेस करेंगे एंटर। ठीक है, ये मैनेजर साहब आ गए। लेकिन अब आपको क्या करना है, इसी को कॉपी कर दिया जाए और सिर्फ और सिर्फ कॉलम का इंडेक्स नंबर चेंज कर दिया जाए। ये रहा, आपने डेटा को कॉपी कर दिया और कॉलम का इंडेक्स नंबर चेंज कर दिया, कुछ नहीं। मतलब मैं सिर्फ ये बताने की कोशिश कर रहा हूं कि जरूरी नहीं है, ये देखिए करण आहूजा साहब आ गए अब, मतलब मैं ये बताने की कोशिश कर रहा था इस क्वेश्चन के माध्यम से कि जरूरी नहीं है कि हर एक बार vlookup के साथ आपको इंडेक्स, उसके साथ चूज, indirect, आसान सॉल्यूशन भी कई बार इंटरव्यू में पूछा जाता है और ज्यादातर आसान ही पूछा जाता है, और टफ नाम की चीज होती नहीं है। तो उम्मीद करता हूं कि आपने आज एक नया कॉन्सेप्ट सीखा और साथ के साथ जानबूझ के पूछा हुआ पुराने टॉपिक को रिकैप किया। आज का वीडियो यहीं खत्म करते हैं और आप लोगों को पता होना चाहिए वीकेंड आ चुके हैं और सैटरडे संडे मिलते हैं स्पेशल कंटेंट स्पेशल वीडियो के साथ सिर्फ और सिर्फ आप लोगों के लिए।